ब्रेन की जो मुख्तलिफ़ सलाहियतें हैं, मुख्तलिफ़ हिस्से हैं, मुख्तलिफ़ तरह से रिस्पॉन्ड करते हैं, उम्र के मुख्तलिफ़ हिस्सों पे वो मज़ीद समझने के काबिल होते हैं, उनको आप अप्रोप्रिएटली यूज़ करते हो और ज़िंदगी आपकी सुधरती जाती है। उसको समझना और उसकी ब्रेन की एडोलेसेंस के प्रोसीजर को समझना आ, किस हद तक ज़रूरी है, क्या ये इन्फॉर्मेशन क्यों हमें एज एजुकेशनिस्ट समझनी चाहिए या नहीं। और इसमें एक इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट जो डेवलप होता नज़र आता है वो एक इस तरह का है जिसमें कि एक क्लासरूम जो कि कंपेटेबल हो ब्रेन की एडोलेसेंस के साथ, वो किस हद तक हम उसे एज टीचर डिज़ाइन कर सकते हैं या नहीं कर सकते, that is what we will try to discuss now. और इसमें आप देखिए कि जो भी ब्रेन के डिफरेंट ऑर्गन्स या उसके डिफरेंट जो पार्ट्स हैं उनका नॉलेज हमें ये समझने में मददगार है, हमें ये समझा, उसकी अगर हमें फ़हम है तो हमें इसका मुतल्लिक मज़ीद बेहतर से पता चलता है कि हम डिफरेंट तरह की लर्निंग के एनवायरनमेंट को कैसे क्रिएट करें। फ़िज़िकल जो उसकी ग्रोथ है ब्रेन की, उसकी उसकी मदद लेते हुए उसकी फ़िज़िकल ग्रोथ के साथ साथ ऑर्गेनाइजेशनल ग्रोथ जैसे जैसे ब्रेन की होती जा रही है, उसकी स्किल्स डेवलप होती जा रही हैं, तो आप अपनी क्लासरूम में लर्निंग एक्टिविटीज़ को कैसे डिज़ाइन करें, आप किस तरह से माइंडफुल इंस्ट्रक्शंस दें कि वो उस वक्त जो बच्चे की सलाहियत है, जो लर्नर की सलाहियत है, उसके ब्रेन की जो एडोलेसेंस की लाइफ साइकिल में जिस मकाम पे वो खड़ा है, उसके मुताबिक आप उसे एक्टिविटीज़ दें, उसके मुताबिक आप उसके लिए इंस्ट्रक्शन दें। अगर वो टीनेजर्स में है जिसमें अभी रिस्क टेकिंग के अंदर रिस्क फैक्टर की इम्पोर्टेंस को वो नहीं समझने के काबिल, तो आप उसे एडवेंचर और उसके अंदर आप डिस्कवरी लर्निंग में या एक्सपेरिमेंटिंग में इस तरह के मोड में ना ले जाएं जहाँ पे कि रिस्क फैक्टर बहुत हैवी हो और वो आपको नज़र आ रहा हो, लेकिन बच्चा उसको हैंडल विद एक्साइटमेंट वो ओवर एम्बिशियस हो जाए कि ये मैं कर लूँगा, तो वो इस तरह की कोई डिज़ाइन आपको नहीं करना चाहिए। तो be mindful, very very mindful and give mindful instructions के जो आप मेथड्स लेकर चलें वो बच्चे के लिए यूज़फुल हों, ना कि नुकसानदेह हों और उसको किसी तरह का खुदा न खास्ता गज़ांद या नुकसान पहुंचा सकें। जो कॉन्सेप्ट, जो इंटरेस्टिंग फ्रेज़ मेरे जहन में आती है as an educationist that I like to use quite often is a brain compatible classroom, कि आप वो uh, एक इस तरह का क्लासरूम क्रिएट करें अपने लर्नर्स के लिए जो उनके ब्रेन के साथ कंपेटेबल हो। When I से, मैं इसमें उनकी फ़िज़िकल ऑब्वियसली सलाहियतों का तो बात कर रही हूँ, लेकिन वो सारी की सारी सलाहियतें जो कि फ़िज़िकल ग्रोथ के होने के बाद में जिनको अभी टाइम चाहिए, जो इनका ताल्लुक़ है उनके इमोशंस के साथ, जिनका ताल्लुक़ है उनके साइकोलॉजिकल फैक्टर्स के साथ, स्पिरिचुअल फैक्टर्स के साथ, उन सब का इल्म आपको एज एजुकेशनिस्ट होना बेहतर लाजिम है, तभी आप अपने लर्नर को हैंडल कर सकेंगे। On the other hand side, एक लर्नर शायद अपनी लिमिटेड एबिलिटीज़ के साथ भी अगर आप उनसे इन टॉपिक्स पे इस तरह से अवेयरनेस सेशंस करें तो वो भी आप बेहतर तौर पे इसको समझ सकेंगे और अपने मूड को, अपने टेम्परामेंट्स को, अपनी अननेसेसरी जो अंदर से एक्साइटमेंट वाली एक चीज़ होती है, एक हीरोइज्म वाली एक चीज़ होती है, उसको they will be able to temper to just you know tame and handle it with a lot of consideration and wisdom कि ये मुझे अगर हो रहा है तो this is not something which is not natural, it is natural, लेकिन मैंने इसको किस तरह से इसको बेलगाम नहीं छोड़ना, इसको मैंने कंट्रोल करना है and then it will become a strength. So एक इस तरह क्लासरूम, एक ऐसा लर्निंग एनवायरनमेंट क्रिएट करना हर स्कूल की ज़िम्मेदारी है, हर टीचर का अहम रोल है और हर लर्नर का उसका नॉलेज होना इंतहाई मुफीद है कि उसका ब्रेन कंपैटिबल क्लासरूम और टीचिंग लर्निंग एनवायरनमेंट उसको दिया जाए। लर्निंग में बायोलॉजिकल फैक्टर्स भी इम्पॉर्टेंट हैं। Undoubtedly learning is a procedure जो कि बायोलॉजिकल भी है और एक्टिव भी है, जिसमें कि तीनों चीज़ों का, माइंड का, बॉडी का और आपकी स्पिरिट का, तीनों का एक्टिव होना बहुत ज़रूरी है as a learner, as a teacher. ये तीनों चीज़ें इन्वॉल्व हों, इसका नॉलेज हो और ये एक्टिवली उसमें इंटरएक्टिव हों एक दूसरे के साथ, तो ही लर्निंग एक अच्छा एक्सपीरियंस बन सकती है। एक्सरसाइज, फिज़िकल एक्सरसाइज, जिसको कि अक्सर हम अपनी रोज़मर्रा ज़िंदगी में इतने मसरूफ़ हो जाते हैं कि हम एक्सरसाइज तभी करते हैं कि जबकि अगर खुदा ना खास्ता डॉक्टर्स हमें बता दें कि तुम्हारा बीपी आउट ऑफ कंट्रोल हो गया, तुम्हारा वज़न इतना बढ़ गया, तुम्हें हार्ट का प्रॉब्लम हो गया, you need to exercise now. So please stop going on that direction. Exercise करना आपकी ब्रेन की सेहत के लिए इंतहाई ज़रूरी है, क्योंकि इसमें सर्टन ऐसे ऑर्गेनिजम्स हैं, सर्टन ऐसे कॉग्निटिव इंफॉर्मेशन है जिसकी प्रोसेसिंग हेल्पफुल तभी होगी जब एक्सरसाइज करें physical, and then do a lot of exercise by repeating that action. Emotions को अंडरस्टैंड करना और उनको ब्रेन की एक्टिविटी के हिसाब से लिंक करना और इस सारी चीज़ की इंफॉर्मेशन को साथ लेकर चलना ही इंश्योर करेगा कि आप एक ब्रेन कंपैटिबल क्लासरूम क्रिएट कर सकें।